C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा दो की उर्दू की ध्वनि पुस्तक शहनाई भाग दो।
सबक दस, सफ़ा नंबर साठ, ईद का चाँद।
आहा हा हा, ईद का चाँद, लो वो चमका ईद का चाँद, कितना अच्छा ईद का चाँद, कैसा प्यारा ईद का चाँद। शुक्र खुदा का करते हैं, उसने दिखाया ईद का चाँद। क्यों ना मनाएँ हम खुशियाँ, हमने देखा ईद का चाँद। मेरे रब की कुदरत है, प्यारा प्यारा ईद का चाँद, नन्हा मुन्ना ईद का चाँद। हाफिज धामपुरी। इस सफ़े पर एक तस्वीर दी गई है जिसमें एक माँ और एक बच्चा आसमान की तरफ ईद का चाँद देख रहे हैं।
सफ़ा नंबर इकसठ, मश्क, पढ़िए और समझिए।
शुक्र,
एहसान मानना,
रब,
पालने वाला,
कुदरत।
खुदा की ताकत।
इस मश्क के सामने एक तस्वीर है जिसमें दो शख्स एक दूसरे से गले मिल रहे हैं।
सोचिए और बताइए। एक, ईद का चाँद देखकर हम किसका शुक्र अदा करते हैं?
दो, शायर ने ईद के चाँद को कैसा बताया है?
तीन, ईद का चाँद देखकर हम क्यों खुश होते हैं?
चार, चाँद किसने दिखाया और किसने देखा?
पाँच, हम ईद किस तरह मनाते हैं? आप ईद के दिन क्या-क्या करते हैं, चंद जुमलों में लिखिए। यहाँ नीचे खाली जगह दी गई है। सफ़ा नंबर बासठ। खाली जगहों में मुनासिब लफ्ज लिखिए।
प्यारा, कुदरत, चमका, चाँद, शुक्र। एक, लो वो खाली जगह ईद का चाँद।
दो, खाली जगह खुदा का करते हैं।
तीन, हमने देखा ईद का खाली जगह।
चार, प्यारा खाली जगह ईद का चाँद।
पाँच, मेरे रब की खाली जगह है। इस मश्क के सामने एक तस्वीर दी गई है जिसमें मेले का नज़ारा है और एक बाप अपने दो बच्चों के साथ मेले में खड़ा हुआ है। इस सफ़े के आखिर में एक और तस्वीर दी गई है जिसमें एक औरत और एक मर्द एक गरीब आदमी को ईद के तोहफे दे रहे हैं।
सफ़ा नंबर तिरसठ।
ईद की मुबारकबाद का कार्ड बनाकर उसमें रंग भरिए। यहाँ एक खाली खाना दिया गया है इस कारकर्दगी के लिए। तस्वीर में नज़र आ रही चीज़ों के नाम लिखिए।
इस मश्क की एक तरफ़ एक तस्वीर दी गई है, जिसमें एक मस्जिद, दो लोग गले मिलते हुए, दो मियाँ बीवी गरीब लोगों को तहाइफ देते हुए और एक बच्चा फिरकनी से खेलता हुआ दिखाया गया है। असातिज़ा के लिए हिदायात। बच्चों से चाँद के बारे में गुफ्तगू करें। नज़्म की तस्वीरों को तवज्जो से देखने और समझने की तरगीब दें।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा दो की उर्दू की ध्वनि पुस्तक शहनाई भाग दो, वाचन स्वर शिमाइला परवेज और परवेज गौहर। तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार, निर्माण सहायक तनु गुप्ता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.